Hello everyone, welcome back to my channel. So आइए आज की इस वीडियो में हम number system यानी संख्या पद्धति से हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है और इस टाइप के क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं हर एक एग्जाम में, ठीक है। तो अब देखिए आज की इस वीडियो में हम क्रमागत संख्याओं का योग ज्ञात करने के लिए सीखने वाले हैं। तो आइए हम समझते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है वन से वन हंड्रेड तक की सभी संख्याओं का बोल रहा योग क्या होगा वो आपको बताना है, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को अगर आप किसी फार्मूला से बनाते हो तो काफ़ी समय लग जाएगा, जो कि आपके पास बहुत कम समय दिया जाता है, ठीक है। तो आप इसे बनाओगे कैसे? सबसे पहले तो आपको इस क्वेश्चन को देखते ही आपके माइंड में इस टाइप का फिगर बनना स्टार्ट हो गया होगा कि वन से लेकर के वन हंड्रेड को हम इस तरह, इस तरह लिख सकते हैं, one comma two comma three comma four comma dot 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 one hundred, इस तरह हम लिख सकते हैं। आपको लिखना नहीं है क्योंकि उस समय आपको ज़्यादा वक्त नहीं रहेगा, ज़्यादा समय नहीं रहेगा। आपके माइंड में इतना तो इमेजिन इस टाइप का नंबर सीरीज आपको आपके माइंड में आया होगा, ठीक है। आपको करना क्या है, फर्स्ट नंबर और लास्ट नंबर लेना है। फर्स्ट नंबर कितना है, वन, तो वन आपको यहाँ पे ले लेना है वन, और लास्ट नंबर कितना है, वन हंड्रेड, तो इसको क्या करना है, आपस में जोड़ देना है। क्या करना है, आपस में जोड़ देना है, यानी पहला नंबर और लास्ट नंबर, फर्स्ट नंबर और लास्ट नंबर को ऐड करना है और दो से क्या करना है, डिवाइड कर देना है और गुना कर देना है टोटल नंबर से। तो वन से वन हंड्रेड तक टोटल नंबर कितना होगा, वन हंड्रेड होगा। ये कितना होगा, वन हंड्रेड। ये जो है वन हंड्रेड, ये लास्ट वाला नंबर नहीं है, लास्ट वाला नंबर ये वन हंड्रेड है और ये वन फर्स्ट नंबर है, और लेकिन ये जो वन हंड्रेड मैंने लिखा है ये टोटल नंबर लिखा है। अगर इसी क्वेश्चन को हम चेंज कर देते हैं, इस वन की जगह हम टू ले लेते हैं, हम बोले आपको टू से लेकर के वन हंड्रेड तक की सभी संख्याओं का योग ज्ञात करें, तो अब यहाँ पे ये वन हंड्रेड नहीं रहेगा, अब यहाँ पे ये हो जाएगा नाइन्टी नाइन हो जाएगा। इसलिए आपको ये याद रखना है, यहाँ जो वन हंड्रेड लिखाया है ये टोटल नंबर लिखाया है, ओके। चलिए आपको समझ में आ गई बात। अब यहाँ पे इसे आप यहाँ पे सोल्व करो, ठीक है। तो हम यहाँ पे आइए सोल्व करते हैं। तो इसको हम सबसे पहले ऐड कर लेते हैं इन दोनों को। तो वन प्लस वन हंड्रेड कितना हो जाएगा, वन प्लस वन हंड्रेड हो जाता है आपका one hundred one upon two into one hundred. इसे कैंसिल करो तो ये फिफ्टी बार में कैंसिल होता है, ओके। तो अब one hundred one into fifty multiply कर दो तो ये कितना हो जाता है आपका, ये आपका आ जाता है फिफ्टी फिफ्टी, यानी कि पाँच हज़ार पचास। तो ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है one two three four dot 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 sixty तक का योग ज्ञात करें, ओके। यानी कि वन कॉमा दो comma three dot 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 sixty तक का हमें योग ज्ञात करना है। तो वही रूल अपनाना है, फर्स्ट नंबर लेना है प्लस लास्ट नंबर लेना है, लास्ट नंबर कितना है सिक्सटी, अपॉन टू लगा लेना है और गुना टोटल नंबर से कर देना है। तो वन से लेकर के सिक्सटी तक में टोटल कितना नंबर होगा, सिक्सटी नंबर होगा, ठीक है। तो इस प्रकार इसे हम सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, ओके। तो आइए हम इसे यहाँ सोल्व करते हैं। सबसे पहले हम इसे ऐड कर लेते हैं, तो one plus sixty sixty one upon two गुना सिक्सटी, ओके। तो ये हो जाता है आपका थर्टी, ठीक है। थर्टी वन में ये कैंसिल हो गया। तो इस प्रकार सिक्सटी वन इंटू Sixty one into thirty, thirty करेंगे तो कितना आएगा, ये आएगा आपका अट्ठारह सौ तीस। तो यही क्या हो गया, इसका आंसर हो गया, ठीक है। अब इसी क्वेश्चन को ये वन को ना, ना दिया जाए, सिर्फ ये यहाँ से स्टार्ट रहे, यहाँ से स्टार्ट रहे, तो टू थ्री फोर सिक्सटी तक के सभी संख्याओं का योग ज्ञात करें, तो आप क्या, आप कैसे सोल्व करोगे सोचो। फर्स्ट नंबर क्या हो जाएगा इसका, टू हो जाएगा, लास्ट नंबर कितना हो जाएगा, सिक्सटी हो जाएगा, अपॉन टू, और टोटल नंबर इसमें कितना हो जाएगा, अगर ये वन से रह, वन से है तो इस टोटल नंबर सिक्सटी हो रहा है, लेकिन टू से है तो कितना हो जाएगा, फिफ्टी नाइन हो जाएगा, कितना हो जाएगा, फिफ्टी नाइन, एक नंबर सिर्फ कम हो जाएगा। ओके, तो इस प्रकार इसे आपको कॉन्सेप्ट के साथ इसे समझना है, क्वेश्चन को रटना नहीं है, आंसर ना ही आंसर को रटना है, ठीक है। आपको कॉन्सेप्ट पकड़ना है, कॉन्सेप्ट किस बेसिस पे इस टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारे पास है सिक्सटी तक के सभी सम संख्याओं का योग ज्ञात करें। ओके, तो सिक्सटी तक के सभी सम संख्याओं का आइए हम लोग योग ज्ञात करते हैं, यानी कि हम इसे इस प्रकार लिख सकते हैं टू कॉमा फोर कॉमा, ये सम संख्या है ना, two comma four comma six comma dot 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 dot, ये सिक्सटी तक गया, ठीक है। वही रूल अपनाना है, first number plus last number, first number two last number sixty है, अपॉन टू गुना टोटल नंबर। तो टोटल नंबर इसमें कितना हो जाएगा, तो आप बोलोगे सिक्सटी, टोटल नंबर इसमें सिक्सटी नहीं होगा भाई, क्योंकि सिर्फ सम संख्या की बात हो रही ना, यह यहाँ टोटल सिक्सटी है, ठीक है। तो टोटल सिक्सटी है तो इसमें से थर्टी क्या होगा, सम संख्या होगा, और थर्टी भी सम संख्या होगा। ओके, तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, थर्टी से मल्टीप्लाई हो जाएगा। ओके, तो आइए सबसे पहले हम इसे ऐड कर लेते हैं, तो ये हो जाता है सिक्सटी टू अपॉन टू गुना थर्टी, तो इसे हम यहाँ पे कैंसिल करते हैं। ओके, अब इसे यहाँ पे कैंसिल किए, ओके, अब यहाँ पे इसे गुना कर दो, तो सिक्सटी टू इंटू फिफ्टीन, तो सिक्सटी टू इंटू फिफ्टीन ये आपका हो जाता है नौ सौ तीस, तो नौ सौ तीस क्या हो गया, इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है टू फोर यानी two comma four comma eight dot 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 eighty तक का योग ज्ञात करें। ओके, तो वही आपको रूल अपनाना है, first number plus last number upon two गुना टोटल नंबर। तो इसमें टोटल नंबर कितना हो गया सोचिए, ये देखिए देखा जाए तो ये जो है सम संख्या ले रहा है। अब गौर कीजिए सीरीज इसका देखिए, ये जो अंक ले रहा है सम संख्या सिर्फ ले रहा है, इवन नंबर ले रहा है। ओके, क्योंकि इसमें जो है वो टू फोर एट इसी प्रकार टेन ट्वेल्व जाते जाते एटी तक जा रहा है, ठीक है। यानी कि टोटल नंबर की बात करें तो ये एटी होगा, लेकिन ये सीरीज जो है, सीरीज हम देख रहे हैं कि सिर्फ सम संख्या ले रहा है, ठीक है। यानी कि सम संख्या फोर्टी होगा और भी सम संख्या फोर्टी होगा, यानी हमें सिर्फ सम संख्या लेना है, ठीक है। तो इस प्रकार ये फोर्टी से मल्टीप्लाई हो जाएगा। ओके, तो इस प्रकार यहाँ पे टू प्लस एटी हो जाएगा एटी टू अपॉन टू गुना फोर्टी। तो इस प्रकार इसे कैंसिल करो तो ये हो जाएगा ट्वेंटी। आप चाहो तो इससे भी कैंसिल कर सकते थे, ओके, आपकी मर्जी, जिस तरह भी कैंसिल करना है आप करो, ओके। अब यहाँ पे इसे मल्टीप्लाई कर दो, एट्टी टू इंटू ट्वेंटी कितना हो जाता है आपका सोलह सौ चालीस, सिक्सटीन फोर्टी, ओके, सोलह सौ चालीस इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है सिक्सटी तक की सभी विषम संख्याओं का योग ज्ञात करें, ओके। तो आइए इस क्वेश्चन को देखते ही इस तरह के माइंड में आपके फिगर आना चाहिए। Series one three comma five comma seven comma dot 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 fifty nine, okay. तो वही रूल आपको अपनाना है, first number plus last number upon two गुना टोटल नंबर। तो टोटल नंबर इसमें कितना हो जाएगा, तो टोटल नंबर अगर सिक्सटी टोटल सिक्सटी रहता, अगर यहाँ पे विषम संख्या की बात नहीं होती तो हो जाता सिक्सटी टोटल नंबर, लेकिन विषम संख्या की बात हो रही तो सिक्सटी से हाफ हो जाएगा विषम विषम, ओके, तो हो जाएगा थर्टी आपका, ओके। तो इस प्रकार आपका हो जाएगा, इसको ऐड कर लो तो सिक्सटी अपॉन टू गुना थर्टी, इसे कैंसिल करो तो ये पंद्रह बार में कैंसिल हो जाएगा हो जाएगा, ओके। तो इस प्रकार sixty plus sixty into fifteen करो तो ये आपका आ जाता है नौ सौ। तो नौ सौ इस क्वेश्चन का क्या हो गया, आंसर हो गया, ओके। पता है ना ये तीस क्यों आया, क्योंकि ये विषम संख्या बोल रहा है, ठीक है। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सो आइए अब देखते हैं question number six. Question number six है twenty one comma twenty two comma twenty three comma twenty four comma dot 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 seventy five तक का योग ज्ञात करें, ओके। ओके, तो वही रूल आपको अपनाना है, first number first number plus last number upon two गुना टोटल नंबर। तो इसमें टोटल नंबर कितना होगा, आप बोलोगे पचहत्तर, तो नहीं, ये पचहत्तर नहीं होगा क्योंकि यहाँ ट्वेंटी वन से स्टार्ट है ना, ये वन से स्टार्ट नहीं है। तो अब यहाँ पे देखिए अगर ये वन से स्टार्ट आता तब सेवेंटी फाइव रहता, लेकिन यहाँ क्या है बीस अंक गायब है, तो यहाँ पे क्या है सेवेंटी फाइव में बीस क्या कर दो, कैंसिल कर दो, तो इसमें से हम बीस माइनस कर देंगे तो यह हो जाएगा आपका फिफ्टी फाइव, है ना। ये वन से स्टार्ट नहीं है ना, ट्वेंटी वन से स्टार्ट है, तो वन से लेकर ट्वेंटी तक में ट्वेंटी अंक होता है ना, तो ट्वेंटी अंक इसमें माइनस कर दो, तो पचहत्तर में ट्वेंटी माइनस कर देंगे, यानी टोटल नंबर हो गया पचपन, ओके। अब इसे यहाँ पे कैंसिल करो, तो आइए हम इसे कैंसिल करते हैं। यहाँ सबसे पहले हम इसे ऐड कर लेते हैं, ओके। तो ऐड करो इसे भाई, तो यह आपका हो जाता है twenty one plus seventy five कितना होता है, तो ये आपका हो जाता है आपका नाइन्टी सिक्स। ये कितना आ जाता है आपका नाइन्टी सिक्स अपॉन टू गुना फिफ्टी फाइव। अब इसे यहाँ पे कैंसिल करो, कैंसिल करने पर कितना आता है दो चौके आठ, दो अट्ठी सोलह, यानी अड़तालीस। अब इसे मल्टीप्लाई कर दो, अड़तालीस गुना पचपन कितना होता है छब्बीस सौ चालीस होता है। तो छब्बीस सौ चालीस इस क्वेश्चन का क्या हो गया आंसर हो गया, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है थ्री के प्रथम दस गुणाजों का योग क्या होगा, ठीक है। तो गुणाजों मतलब क्या होता है कि जिस संख्या का गुणाज बोल रहा है उसका पहाड़ा लिख दो आप, यानी कि तीन का तीन, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, dot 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 dot, okay, यानी कि तीन दहे तीस, दस तक बोल रहा है ना, दस गुना जो का योगफल ना, तो तीन से दस तक, ए, तीन का पहाड़ा मैंने दस तक पढ़ लिया, ठीक है, तो तीस होगा, तीन दहे के तीस, ओके। तो इस प्रकार यहाँ पे आपको लिख लेना है। वही रूल अपनाना है, first number plus last number upon two गुना टोटल नंबर। टोटल नंबर कितना होगा, टोटल नंबर दस होगा, ओके। ये गिन लो, one two three four five six seven eight, देखिए तीन दहे के तीस, कितना नंबर हो गया, दस नंबर, तो दस मैंने क्या किया, मल्टीप्लाई कर दिया, ओके। तो आप यहाँ पे इसे पहले ऐड कर लो, उसके बाद यहाँ पे इसे यहाँ पे सोल्व कर लो, तो थ्री थर्टी थ्री हो जाएगा अपॉन टू गुना टेन, इसे कैंसिल करो, ये फाइव हो जाता है, ओके। इसे मल्टीप्लाई कर लो तो वन सिक्सटी फाइव हो जाता है। यही इस क्वेश्चन का क्या हो गया, आंसर हो गया वन हंड्रेड सिक्सटी फाइव यानी कि एक सौ पैंसठ, ओके। सो इस प्रकार आज की इस वीडियो में हम क्रमागत संख्याओं का योगफल ज्ञात करने के लिए सीखे हैं, ओके। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन। सो आज के लिए इतना ही। आई होप वीडियो पसंद आया हो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ओके। So thank you.